पहले हम कहाना तक लिखते थे 1 से 10 तब तो आज हम लिखेंगे 1 से 20 तब क्योंकि 20 तक तो हमने नमबर पढ़ लिए हैं तो अभी हम 1 से 20 साथ में लिखेंगे तो चलो देखते हैं नमबर 1 से 20 कैसे लिखेंगे? उपर रेड लाइन वाली जो बॉक्स है वहाँ पर लिखेंगे 1 से 20 20 तो सबसे पहले रेड लाइन के बॉक्स है वहाँ पर लिखेंगे टी आड ओ नें 1 से 10 कैसे लिखेंगे? 1 से 9 तक कहां से लिखेंगे? T वाली रो में की O वाली रो में? तो 1 लिखेंगे हम O वाली रो में क्योंकि सिंगल लिखेंगे हैं जब 2 लिखेंगे स्टार्ट होगा तब हम T आड ओ में लिखेंगे अगब तिंग डिजित है तो गो आगा उपन डू एक नूहिव तो सबसे पहले लिक एंग पूलिंग ते लूबर गण ओप गवाग के बाग नूबर 2 3 4 5 6 7 ये 1 and 1010 टू बोक्स में दी वाले बोक्स में भी लिखेंगे 1 and ओ वाले बोक्स में लिखेंगे 0 1010 तो ये हो गया हमारा 110 यहां पर ओके बाचो में तो डॉट बना रही है और सारे बोक्स में नीचे तक डॉट बनाएंगे तो ये लाइन छोड़ देखेंगे अभी वापस से लिखेंगे T and O अभी 1111 टू डिजित है तो दोनों बोक्स में T and O में लिखेंगे 1111 11 12 12 13 14 14 14 15 16 16 17 17 17 18 18 19 19 19 19 के बाद क्या आएगा 2 0 20 यहां पर 10 आएगा last में यहां पर last में आएगा 20 तो बाद से इसको जोड से एक बार बोलना है चलो बोलों मेरे साथ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 0 10 1 1 11 11 12 12 13 14 14 15 15 16 16 17 17 18 19 19 20 तो यह हो गया हमारा 1 से लेके 20 तक के नंबर्स अगर अभी 1 से 20 तक आप अच्छे से प्रैक्टिस कर लो फिर हम 20 के आगे कौन सा नंबर आता है वो पड़ेगी तो आपको आज होमवर्क में क्या करना है 1 से 20 यह हमने सिर्फ एक बार लिखा है पर आपको प्रैक्टिस वाली बुक में ऐसे ही 2 टाइक लिखना है एक पेज पे एक बार दूसरे पेज पे दूसरी बार के...